So hello guys, what's up, I hope you are doing well. So आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं class fifth EVS NCERT का चैप्टर नंबर 16। इस वीडियो के अंदर बेसिकली हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स को, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इस चैप्टर का वीडियो और इसके क्वेश्चन आंसर का वीडियो मैं पहले अपलोड कर चुका हूं, I hope कि आपने उसको देख लिया होगा। इस वीडियो में बेसिकली हम डिस्कस करेंगे सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इसमें हम एमसीक्यू भी देखेंगे, ट्रू फॉल्स भी देखेंगे, मैच द कॉलम भी देखेंगे और वो वाले क्वेश्चन आंसर्स देखेंगे जो कि एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी जिनकी बहुत ही ज़्यादा है। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या है, क्या कहता है first question, what kind of difficulties do they face in doing this work. अब यहाँ पर कहा गया है, किसके लिए कहा गया है, what kind of difficulties do they face in this work. कौन से वर्क की बात हो रही है? अब आपको पता था, जैसा कि हमने चैप्टर के अंदर पढ़ा था, जैसे कुछ लोग होते हैं जो नालियाँ साफ करते हैं, जैसे कुछ सफाई का काम करते हैं, ड्रेनेज को साफ करने का काम करते हैं, जो सीवेज इत्यादि होता है उसके उसका जो काम करते हैं, तो ऐसे लोगों को जो है कौन-कौन सी डिफ़िकल्टीज जो है फेस करनी पड़ती है। जैसे क्लीनिंग इत्यादि का वर्क हो गया, झाड़ू लगाने का वर्क हो गया, तो इस तरह के लोगों को कौन-कौन से जो है डिफ़िकल्टीज का सामना करना पड़ता है वो हमने यहाँ पर बताना है इसमें। तो देखिए आंसर में क्या लिखा है, they had to face many difficulties. उनको जो है बहुत सारी डिफ़िकल्टीज फेस करनी पड़ती है। डिफ़िकल्टी मतलब मुश्किलें, है ना। इन डूइंग दिस वर्क, कौन सा वर्क, मतलब जो ये मैंने आपको कहा सफाई का वर्क, जो नदी जो नालियाँ इत्यादि साफ करने का वर्क हो गया, मतलब झाड़ू लगाने इत्यादि वाला जो काम हो गया, उस वर्क की बात हो रही है, है ना। They do this work in compulsion, जो ऐसे लोग होते हैं उनको जो है ज़बरदस्ती ही ये काम जो है करवाया जाता है। जैसे मान लीजिए कोई झाड़ू देने वाला है, हालांकि ये ज़्यादातर बड़ी सिटीज़ में होता है, कोई झाड़ू लगाने वाला हो गया, कोई ऐसा काम जो कोई मतलब कोई क्लीनिंग का वर्क कर रहा है, कोई कोई टॉयलेट्स इत्यादि साफ करने का काम कर रहा है, तो उसके जो बच्चे होते हैं उनको भी जो है फोर्स किया जाता है इस तरह का काम करने के लिए कई बार। तो इनसे जो है ज़बरदस्ती करवाया जाता है, कंपल्शन मतलब यहाँ पर जो है ज़बरदस्ती ही इनसे जो है करवाए जाने का कोशिश करते हैं ऐसे लोगों से। While doing this work they have to tolerate foul smell. अब देखो जब वो इस तरह का कोई काम करते हैं, जैसे मान लो कोई टॉयलेट साफ कर रहे हैं या कोई सीवेज इत्यादि को जो है साफ कर रहे हैं, तो यहाँ पर देखो क्या होता है, उनको जो है काफ़ी ज़्यादा फाउल स्मेल, फाउल का मतलब होता है काफ़ी सड़ी हुई, जो कि जिसको कि हम सहन नहीं कर सकते। स्मेल, स्मेल तो आपको पता है, टॉलरेट करना पड़ता है उस चीज़ को हमें, मतलब काफ़ी ज़्यादा उस स्मेल को जो है हमें क्या करना पड़ता है, ऐसे लोगों को क्या करना पड़ता है, टॉलरेट करना पड़ता है। ऑफ गार्बेज, गार्बेज का मतलब होता है कूड़ा कचरा, है ना। तो जो कूड़ा कचरे की जो फाउल स्मेल होती है, तो इस तरह के कंडीशन में जो है इन लोगों को काम करना पड़ता है। तो आप समझ सकते हो कि इनको कितनी ज़्यादा डिफिकल्टीज होती होगी। नेक्स्ट हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, which five jobs would you not choose, why. अब यहाँ पर देखो, अब यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि मान लीजिए अगर आपसे कोई पूछे कि आप ऐसी पांच जॉब्स बताओ जिनको कि आप ज़िंदगी में जो है कभी करना नहीं चाहोगे, उनको कभी नहीं छांटोगे आप, तो कौन कौन से जॉब है।
ये हालांकि आप खुद कर सकते हो, जो जो आपको पसंद है वो वो जॉब आपने यहाँ पर लिख लेनी है, मतलब जो आपको पसंद नहीं है वो वो लिखनी है। तो यहाँ पर देखो जैसे लेबर का वर्क हो गया, मैं चाहता हूँ कि मैं ये काम ना करूँ। स्वीपिंग का काम हो गया, जैसे झाड़ू इत्यादि लगाना। दूसरा गेट कीपर मतलब वॉचमैन बने रहना, गेट के बाहर खड़े रहना, वो काम भी मैं नहीं कर सकता। पियोन बनना, फार्मिंग, मतलब इस तरह के काम ऐसे हैं जो मैं करना नहीं चाहता हूँ, ठीक है। आप वो वो काम लिख सकते हो जो आप नहीं करना चाहते, तो उनको आप यहाँ पर लिख सकते हो। तो यहाँ पर नेक्स्ट देखो, अब आगे पूछा है कि आप कौन सा काम करना चाहोगे फिर, तो यहाँ पर देखो आई वांट करना है आपने यहाँ पर, डब्ल्यू ए एन टी है ना, वांट, डब्ल्यू ए एन टी, इसको आपने करेक्ट करना है। I want to do a job which needs much of mental work so that I can sit on a chair in an office and do work. मैं कोई ऐसा काम करना चाहता हूँ जहाँ पर मुझे कोई फिजिकल वर्क ना करना पड़े, मतलब जहाँ पर मुझे अपने जो है फिजिकली कुछ भी ना करना पड़े, मुझे जो है सिर्फ चेयर पर बैठने का इस तरह से हो, मतलब चेयर पर बैठूँ मैं और मेरे पास जो है ज़्यादातर मेंटल वर्क हो, मतलब दिमाग का काम हो, है ना। तो इससे क्या होगा, जब दिमाग का काम होगा तो मुझे जो है चेयर पर, मैं जो है चेयर पर बैठा रहूँगा in an office and do work और काम करूँगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what kind of work और jobs do people not want to do, why. किस तरह की जॉब है जिनको जो है, जो लोग हैं हमारे इर्द गिर्द जितने भी लोग होते हैं वो कौन सी जॉब को करना नहीं चाहते हैं, वाई, और वो क्यों नहीं करना चाहते हैं वो भी आपने बताना है। तो यहाँ पर देखो कौन कौन सी जॉब है जिनको लोग नहीं करना चाहते। Generally people do not want the job of cleaning, pulling cart, selling vegetables etcetera. अब यहाँ पर देखो कोई ऐसी जॉब होगी जैसे क्लीनिंग की जॉब होगी, जैसे कोई टॉयलेट्स इत्यादि साफ करना या सीवेज इत्यादि साफ करना, जो जैसे जो नालियाँ नूलियाँ इत्यादि होती है उनको साफ करना, कूड़ा कचरा इकट्ठा करना, इस तरह को जो झाड़ू लगाना, इस तरह के काम को जो है जनरली लोग पसंद नहीं करते। दूसरा पुलिंग कार्ट, मतलब कोई कार्ट को चलाना, मतलब जो घोड़ा गाड़ी होता है उसको चलाने चलाने का काम भी नहीं करना चाहते। दूसरा सेलिंग वेजिटेबल्स, अब कई लोगों को जो है सड़कों पर जो है फ्रूट और वेजिटेबल्स बेचना चाहते हैं, तो इस तरह का काम भी जो है लोग नहीं करना चाहते। They consider it cheap work, वो क्यों नहीं, अब यहाँ पर पूछा देखो वाई, वो क्यों इस काम को नहीं करना चाहते, क्यों नहीं करना चाहते, तो यहाँ पर लिखा देखो they consider it cheap work, क्योंकि वो इसको काफ़ी नीच काम जो है समझते हैं। वो समझते हैं कि उनकी जो है, उनकी जो इज्जत है इससे जो है ख़राब हो जाएगी अगर वो इस तरह का काम करेंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, why did Gandhi ji and his team start doing the job of cleaning. इसके आगे आपको क्लीनिंग करना है, यहाँ पर क्लीनिंग, इसके आगे आपने क्लीनिंग कर देना है, ठीक है। यहाँ पर एक बात मैं और बता दूं, आपने सीधे जो है नीचे स्लाइड से देख के सीधे कॉपी के ऊपर नहीं लिखना है, आपने एक्सप्लेनेशन को भी सुनना है, क्योंकि बीच में कई जगह जो है टाइपिंग में मिस्टेक हो जाता है, तो इससे जो है आपकी कॉपी में भी जो है वो मिस्टेक आ जाती है। तो जैसे जैसे मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ तो इससे आपकी अंडरस्टैंडिंग भी हो जाएगी आपको, और दूसरा जो है जो भी एरर होगा मैं आपको बताता जाऊँगा साथ साथ में। तो यहाँ पर आपने क्लीनिंग लिखना है, मतलब जो गांधी जी थे और उनके जो टीममेट्स थे, जो मतलब जो उनकी टीम थी, उन्होंने जो है जो क्लीनिंग का काम था वो क्यों शुरू किया। What do you think about this, आपको क्यों लगता है कि गांधी जी ने ऐसा स्टार्ट क्यों किया था। अब देखो गांधी जी के टाइम में क्या होता था, उस टाइम जो है कुछ लोग ही, जैसे ये क्लीनिंग का वर्क है, जैसे वो क्लीनिंग का वर्क हो गया, जैसे कोई झाड़ू लगाना, टॉयलेट इत्यादि साफ करना, तो ये कुछ एक विशेष कम्युनिटी के लोग ही कहते थे, मतलब कुछ ही लोग ऐसे करते थे।
उस टाइम सारे लोग जो है इस तरह का काम नहीं करते थे। तो गांधी जी ने क्या सोचा, गांधी ने जी ने ये सोचा कि जो ये जितने भी हमारे दूसरे ये लोअर कास्ट के ये जो हमारे भाई बंधु है, इनके साथ काफ़ी ज़्यादा अन्याय हो रहा है। तो इस अन्याय को रोकने के लिए गांधी जी ने क्या किया, गांधी जी ने किया कि ये जितना भी इस तरह का ये वर्क है ये सबको करना चाहिए, ना कि एक विशेष टाइप के लोगों को। इसलिए उन्होंने खुद भी वो वर्क किया, खुद इसलिए किया ताकि लोग जो है उनको देख के वो लोग भी जो है स्टार्ट करें इस तरह का, इस तरह के काम में पार्टिसिपेट करना। तो इसीलिए जो है उन्होंने स्टार्ट किया था इस तरह की सफाई के अभियान को। यहाँ पर देखते हैं हम, देखो Gandhi ji wanted that everybody should do this work himself, क्योंकि गांधी जी क्या चाहते थे, गांधी जी ये चाहते थे कि जितने भी हमारे ये जितने भी हमारे देश में लोग हैं वो क्या करें, इस तरह के जो जितना भी ये क्लीनिंग का वर्क होता है उसको वो खुद करे, ना कि एक किसी विशेष कम्युनिटी से करवाए, मतलब ज़बरदस्ती किसी से ना करवाएँ, खुद जो है वो इस तरह का काम करें। Gandhi ji and his team started doing the job of cleaning. Gandhi ji और उनके साथियों ने इस तरह के क्लीनिंग के वर्क को जो है स्टार्ट किया, सफाई के वर्क को स्टार्ट किया। Themselves so that other can learn from it. उन्होंने क्यों स्टार्ट किया? So that other can learn from it, from them, मतलब जो दूसरे लोग हैं वो भी उनसे कुछ सीख सके, मतलब उनसे कुछ लर्न कर सके, ताकि लोगों को लगे तो गांधी जी भी कर रहे हैं तो हमें भी जो है वो करना चाहिए। नेक्स्ट हम देखते हैं, देखिए is the work done by boys and girls, man and women the same. क्या जो बॉयज़ और गर्ल्स होते हैं और जो आदमी और औरत होते हैं, क्या उनके द्वारा किए जाने वाले जो काम होते हैं वो एक जैसे होते हैं? तो यहाँ पर देखिए क्या है इसमें, nowadays, nowadays boys and girls, यहाँ पर आपने डेज करना है, डे ही करना है, सॉरी इसको आप काट ही दो। Nowadays boys and girls, man and women can do all kind of work. आजकल जो है बॉयज़ और गर्ल्स हो गए, जो आदमी और औरत हो गए, वो कैसे काम करते हैं, वो जो है सेम काम ही करते हैं। आजकल जो है उनके काम में ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहा है। जैसे कि आप देखते हो पुराने ज़माने में क्या होता था, पुराने ज़माने में जो है काम बंटे हुए होते थे। जैसे आप देखते हो कि औरतें जो है घर का काम ही करती थी, सफाई इत्यादि का काम ही करते थे, और लड़के जो है वो जो है खेतों में काम करते थे या कोई दूसरी जॉब है तो वो लड़के ही करते थे। लेकिन आज हम देखते हैं कि आज इस तरह का कोई भी हमें आज भी वैसे दिखता है हमें, लेकिन उतना ज़्यादा नहीं दिखता जैसे कि हम पुराने ज़माने में देखते थे। आज जो है काफ़ी हद तक जो है महिलाएँ जो है बाहर आने लगी है, मतलब आजकल जो है जॉब्स में भी महिलाएँ का पार्टिसिपेशन बहुत बढ़ रहा है आजकल। नाउ डे इसको आपने काट देना है, यहाँ पर आपने इस इसको काट दीजिए आप। Boys and girls, man and women can do all kind of work, वो जो है हर तरह का काम कर सकते हैं दोनों, बॉयज़ भी और गर्ल्स भी। But girls and women are usually involve in household work. लेकिन फिर भी आ, हम कहते तो हैं कि लड़के और लड़कियां जो है एक समान है, उनके काम एक समान है, लेकिन आज भी अगर हम अपनी सोसाइटी के अंदर देखें तो जो महिलाएं होती है वो ज़्यादातर कौन सा काम करती है, हाउस होल्ड वर्क, मतलब जो घर का काम ही होता है उसी में वो लगी रहती है, है ना, उनको जो है बाहर जाने नहीं दिया जाता। जैसे लाइक कुकिंग, उनका काम होता है कुक करना, वॉशिंग द क्लोथ्स मतलब कपड़े इत्यादि धोना, ठीक है। While the boys and man do the outdoor work, जबकि बॉयज़ और जो मैन होते हैं वो क्या करते हैं, वो बाहर का काम जो है करते हैं, मतलब खेतों इत्यादि में या कोई दूसरी जॉब करते हैं।
नेक्स्ट हम देखते हैं, अब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हमारे पास आ जाते हैं। Name one friend of Mahatma Gandhi. अब महात्मा गांधी के एक फ्रेंड का नाम आपने बताना है जो कि चैप्टर के अंदर आया था। फर्स्ट है तारक मेहता, सेकंड सज्जन सिंह, थर्ड हमारे पास है महादेव भाई देसाई, चौथा है रोहन देसाई। तो इसका आंसर है हमारे पास महादेव भाई देसाई। तो ये इनके एक दोस्त थे। Next, who was Mahatma Gandhi? जो महात्मा गांधी की हम बात कर रहे हैं वो क्या थे? फ्रीडम फाइटर थे, मतलब स्वतंत्रता सेनानी थे वो, सोल्जर थे या सैनिक थे, पुलिसमैन थे मतलब पुलिस में थे या डॉक्टर थे, क्या थे महात्मा गांधी? तो ये थे फ्रीडम फाइटर, मतलब आज़ादी की लड़ाई में, आज़ादी की लड़ाई लड़ने वाले एक नायक थे। तो फ्रीडम फाइटर हो जाएगा यहाँ पर हमारे पास। नेक्स्ट हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, ट्रू फॉल्स है हमारे पास। Narayan spend most of his childhood in Gandhi ji ashram. इस गांधी जी का जी आपको बड़ा करना है, कैपिटल करना है इसको। तो नारायण जो नारायण भाई थे, न, न, नारायण था जो, वो जो है गांधी जी के आश्रम में उन्होंने बहुत सारा टाइम स्पेंड किया था। ये ट्रू है या फॉल्स है? तो हमने चैप्टर के अंदर देखा था, तो इन्होंने काफ़ी ज़्यादा टाइम जो है गांधी जी के आश्रम में स्पेंड किया था, तो ये जो है ट्रू हो जाएगा हमारे पास। नेक्स्ट क्या है हमारे पास, barber refuse to cut Bhim's hair. जो भीमराव अंबेडकर थे उनके जो बाल थे उनको काटने से जो है नाई ने मना कर दिया था। जो बार्बर था मतलब बाल काटने वाला जो था उसने मना कर दिया था। आ, बाबा साहब जो थे हमारे पास भीमराव अंबेडकर जो थे उनके बाल काटने से मना कर दिया था। तो ये क्या ट्रू है या फॉल्स है? ये भी ट्रू है, क्योंकि जो हमारे पास बाबा साहब जो अंबेडकर थे वो लोअर कास्ट से बिलोंग करते थे और जो नाई था उसने मना कर दिया था बाबा साहब को। ये कहा उन्होंने कि आप लोअर कास्ट के हो, आपका बाल जो है मैं नहीं काटूंगा उस टाइम, ठीक है। तो ये भी जो है ट्रू है। नेक्स्ट हम चलते हैं फिल इन द ब्लैंक्स में। फिल इन द ब्लैंक्स में देखो क्या है, Bhimrao fought for blank for people like him. तो यहाँ पर देखो मैंने आपको कहा कि भीमराव क्या थे, ये एक काफ़ी बड़े विद्वान थे जिनका जन्म जो है एक हम कह सकते हैं माली जाति में इनका जन्म हुआ था। मतलब ये काफ़ी जो उस टाइम जो है जब ये जैसे शेड्यूल कास्ट का उस टाइम जो है काफ़ी ज़्यादा वो था, काफ़ी ज़्यादा शोषण होता था। हालांकि उस टाइम जो है कास्ट सिस्टम जो है काफ़ी ज़्यादा उजागर था उस टाइम, हम कह सकते हैं कि उस टाइम जो है कास्ट सिस्टम जो है काफ़ी ज़्यादा हमारी सोसाइटी के अंदर बढ़ चढ़कर इसका प्रभाव था जिस टाइम भीमराव जी की बात हो रही है। तो उस टाइम क्या था, भीमराव जो है लोअर कास्ट से बिलोंग करते थे। एक बार जो है नाई के पास जाते हैं और नाई जो है इनके बाल काटने से मना कर देता है। वो कहता है कि आप लोअर कास्ट के हो, आपके बाल मैं नहीं काटूंगा। तो उसके बाद जो है जो भीमराव अंबेडकर है जिनको हम बाबा साहब भी कहते हैं, तो इन्होंने काफ़ी ज़्यादा एक लड़ाई मतलब एक मुहिम ही शुरू कर दी इन्होंने, एक ऐसी मुहिम जिसके द्वारा इन्होंने जो है ऐसा निश्चित किया, इन्होंने एक अपनी ऐसा ठान लिया इन्होंने, ये कह सकते हैं हम, इन्होंने ये ठाना कि जो हमारे जैसे जो जितने भी लोअर कास्ट के ये लोग हैं, हमारे जो भाई बंधु हैं, उनके लिए मैं जो है लड़ूंगा, उनके न्याय के लिए मैं लड़ूंगा, उनको मैं न्याय दिलाऊंगा। क्योंकि उस समय उनको जो है बिल्कुल आदमी की तरह ट्रीट नहीं किया जाता, काफ़ी ज़्यादा उनके ऊपर जो है शोषण किया जाता था लोअर कास्ट के ऊपर। तो इसीलिए जो है बाबा साहब ने निश्चय किया कि मैं जो है जस्टिस के लिए लड़ूंगा, मतलब ये जो लोग हैं जिनके ऊपर इतना अत्याचार हो रहा है उनके जस्टिस के लिए मैं लड़ूंगा, उनको मैं न्याय दिलाऊंगा। तो यहाँ पर क्या आएगा, जस्टिस।
जस्टिस। फर्स्ट वाले में क्या आएगा? जस्टिस, है ना, जस्टिस, जस्टिस मतलब न्याय। सेकंड देखिए क्या है, Gandhi ji use to say that blank person should do every kind of work. तो यहाँ पर देखो इसमें क्या आएगा, एवरी, एवरी आएगा इसमें, ठीक है। मतलब गांधी जी ने, गांधी जी क्या क्या कहा करते थे, गांधी जी ये कहा करते थे कि एवरी पर्सन मतलब सारे के सारे पर्सन को, मतलब जितने भी आदमी है, should do every kind of work, उनको जो है हर तरह का काम करना चाहिए। जैसे जो सफाई का काम होगा, मैंने आपको कहा कि पहले उसको सिर्फ और सिर्फ लोअर कास्ट के लोग करते थे, लेकिन गांधी जी ने कहा कि एवरी पर्सन, जितने भी पर्सन है उनको जो है सारे काम करने चाहिए। जो क्लीनिंग है वो भी जो है एक कॉमन पर्सन को करना चाहिए। नेक्स्ट हम देखते हैं थर्ड देखो, Babla was staying in Gandhi ji, Babla जो है गांधी जी के किस आश्रम में रहता था? तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर जी आएगा, गांधी जी का जी आपने कैपिटल करना है, यहाँ से थोड़ा सा एरर है, ठीक है। Babla was staying in Gandhi ji blank ashram, तो यहाँ पर आएगा साबरमती, साबरमती, तो ये जो है साबरमती, साबरमती आश्रम में रहता था, ठीक है, गांधी जी के साथ। नेक्स्ट देखिए मैच द फॉलोइंग, अब आपने मैच करना है। प्रेजेंस ऑफ गार्बेज, गार्बेज मैंने आपको कहा कि जो गंदगी होती है उसको गार्बेज कहते हैं। जैसे जो सॉलिड वेस्ट होता है जिसकी वजह से प्रदूषण होता है तो उसको हम क्या कहते हैं, गार्बेज। अगर गार्बेज होगा हमारे इर्द गिर्द तो क्या होगा, यहाँ पर देखो स्प्रेड डिजीज, तो ये क्या करेगा, डिजीज स्प्रेड करेगा। सिंपल सी बात है कि अगर इस तरह की गंदगी हमारे इर्द गिर्द रहेगी तो क्या होंगे, हम बीमार होंगे, मतलब डिजीज स्प्रेड होंगे। स्प्रेड का मतलब फैलना, है ना। दूसरा देखो, यहाँ पर आपने बाबा साहेब, अब देखो बाबा साहेब, बाबा साहेब को जो है भीमराव अंबेडकर जो है उन्हीं का नाम है बाबा साहेब, ठीक है। तो बाबा साहेब ने कॉन्स्टिट्यूशन को जो है लिखा था, तो यहाँ पर इसको कॉन्स्टिट्यूशन के साथ हमने जोड़ना है। तीसरा देखिए महात्मा गांधी, तो महात्मा गांधी कहाँ रहते थे, साबरमती आश्रम में रहते थे, ठीक है। तो ये हो गए हमारे सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। सो इस वीडियो के अंदर हमने डिस्कस किया चैप्टर नंबर 16 के सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आई होप कि आपने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।